हलो दोस्तों, HTML और CSS के इस टुटोरियल में आपका स्वागत है आज क्या हमारा टॉपिक है Basic of HTML पिछले टुटोरियल में हमने देखा कि HTML और CSS का यूज हम क्यों करते हैं जो हमारा टॉपिक था What is Website? में इस Website बनाने के लिए HTML और CSS का उप्योग करते हैं HTML और CSS विबसाइट बनाने में यूज की जाती है आज हम जानेगे उसी HTML के Basics क्या है, Basic Components क्या है अगर आपको इसका यूज देखना है तो अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो वो पिछली वीडियो आप देखें तो आपको HTML और CSS का यूज मालू हो जाएगा लेकिन अगर आप देख चुगे हैं तो चलिए आगे करते हैं आज देखते हैं HTML के Basics क्या है Basic Component क्या है HTML को हम यूज कैसे करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं What is HTML? HTML है क्या? HTML stands for Hypertext Markup Language Actually, HTML जो है वो Hypertext Markup Language का Sword Form है चलिए ये तो जनली सभी को मालूम होता है जिन लोगों ने थोड़ा बहुत HTML के बारे पढ़ा होगा उन्हें तो ये मालूम ही होता है कि HTML का Full Form होता है Hypertext Markup Language लेकिन इतना ही हमारे लिए काफि नहीं है जब हम किसी इंटर्व्यू में गए तो एक्जामनर हमसे ये सुनने के लिए नहीं बैठा हुआ है कि हम ये उसे बता दें कि HTML का Full Form Hypertext Markup Language है आप से वो पूछेगा उसे वो पूछेगा HTML है क्या तो आपने उसे बता दिया Hypertext Markup Language लेकिन वो यहीं पर Question Mark लगा देगा कि Hypertext क्या है Markup क्या है Language क्या है तो चलिए जानते हैं इसके Basics के बारे में इसके छोटे छोटे पार्ट के बारे में कि Hypertext क्या है Markup क्या है Language क्या है तो Hypertext सबसे पहले जानते है Hypertext क्या है Hypertext refers to a lot of text behind a text means Hypertext एक ऐसा टिक्स्ट होता है जो अपने पीछे बहुत सारा टिक्स्ट को कंटेन किये होते है Hypertext एक ऐसा टिक्स्ट होता है जो बहुत सारा टिक्स्ट अपने पीछे छिपाई हो रहे होता है अगर कोई भी विबसाइट ओपन करते हैं तो उसमें क्या होता है जैसे हमने किसी College की विबसाइट ओपन कि तो उसमें बहुत सारे ओपर मीनूज बने हुए होते हैं जैसे Homeका, About Us, Service, Courses और भी बहुत सारे मीनूज बने हुए होते हैं तो हमें अगर Courses के बारे में जानना है तो हम सिर्फ एक टेक्स्ट कोर्स पे क्लिक करेंगे और उस कोर्स उस कॉलेज में में जितने भी Courses होंगे उसके लिस्ट हमारे सामने आजाएगे उसके डिटेल हमारे सामने आजाएगे तो चुनू में हमारा Cours लिखा हुआ था वो हमारा Hypertext है क्योंकि वो था एक ही Text एक Text था Cours लिखा हुआ था लेकिन जैसे ही हमने किया उसके पीछे बहुत सारा टेक्स्ट आ गया मतलब उस कोस से लेटर बहुत सारा टेक्स्ट आ गया तो यह होता है hypertext मार्कप क्या होता है अगर विफसाइड में हमारा कोई पैराग्राफ सो हो रहा है या कोई इमेज सो हो रही है तो उसको सो करने के लिए मेंस कंटेंट को सो करने के लिए हमारे अगरे पास बहुत सारे टेक्स होते हैं और यह मारक अप उनी टेक्स को रही प्रिजेंट करता है लाइंग्वेज लाइंग्वेज इस एस टॉफ डेट फॉलो प्रिजेंट संथिंग जनना लाइंग्वेज कुछ रूल्स का कलेक्शन होती है कि हमें अब कुछ चीज और तो कुछ व्यक्त करना है तो उसको व्यक्त करने के लिए हमारे पास कुछ रूल्स बनाय हुए होते हैं वह लीज होती हैं जैसे अगर Inglish language की बात करें तो Рूल्स में हुए हैं अगर हिंदीwords की बात करें तो उसने कुछ बनाये हुए हैं कि हम अपनी भासा को पैसे व्यक्ट करें के लिए आगे बगते हैं रोल्स ओफ इस्टेमिल इस टाइफ अप लेंग्वेज दिन इट हैसम रोल्स एंड लिम्टेशन लाइक अदर लेंग्वेज जैसा कि हम जानते हैं कि कि इस टेमिल का यह है हैए ऐस तब लाद के सुम रोल्स तो मतलब इसके पास बहुत ब्रसराइबश रखती है लिम्टेशन रखती हैं वह से इसके पाफ भी कुछ छोनिंटे संसे जैसे के लिए देखे हैं तो अगर हम English language उठा लेगे तो उसमें क्या होता है उसमें कुछ rules होते हैं कि अगर हम English लिखने जा रहे हैं तो उसका first letter जो होगा वो हमारा capital होगा उसके बाद हमारे small होगे जैसा कि यहाँ पर दिया गया rules of system में लिखा हुआ है इसमें क्या है rules का R capital है U छोटा है L छोटा है E छोटा है means इसने एक rules बना रखका है जब हो कोई word लिखेंगे तो उसका first letter capital होगा दिन उसके बाद के सभी small होगे यह rules है limitations भी उसकी सुन ले limitations क्या है इसकी limitations English language की limitations है कि उसने एक limit बना रखका है कि आप कुछ भी लिखें इंग्लीज में आप कुछ भी लिखें पढ़ें आप सिर्फ 26 character ही यूज कर सकते है means A to J character ही यूज कर सकते हैं इसके अलावा आप कुछ यूज नहीं कर सकते हैं उसन और HTML के बाद भी limitations और rules हैं तो देखते हैं इसका first rule क्या कहता है rule first इसका कहता है कि HTML presented by markup tag HTML जो present की जाती है वो markup tag के दौरब present की जाती है अब tag क्या है चलिए tag को बहुत ज्यादा गहराई से नहीं परते हैं tag के लिए हमारा एक अलग से topic है उसमें बहुत गहराई से समझेंगे बट इसमें बहुत ज्यादा force करने की ज़रुत नहीं है अगर समझ में आ रहा है तो इसे आप आगे जैसे यूज करेंगे आप समझ जाएंगे तो उसी प्रकार HTML को भी व्यक्त करने के लिए tag आते हैं जैसे English को व्यक्त करने के लिए alphabets आते हैं उसी प्रकार HTML को व्यक्त करने के लिए present करने के लिए tag आते हैं अब कोई पूछ लिए tag क्या होते है what is tag तो general definition में यहाँ पर लें अब predefined text which written within angular bracket is called tag text मतलग कुछ predefined पहले से ही उन्हें define किया गया है अगर उन्हें angular bracket में इस ब्रेकेट के अंदर अगर हम लिक देते हैं तो वो tag बन जाते हैं जैसे example के लिए हमारे पास दिये गाए है HTML tag है P tag है paragraph के लिए IMG tag है image के लिए ठीक है चलिए आगे बगते है है रूल नंबर सेगंड इसका क्या है दूसरा रूल इसका यह कहता है HTML इस नॉट के सेंस्टिव लेंगवेज नहीं है मिस के सेंस्टिव मतलब इसका छोटे लेटर या बड़े लेटर से कोई मतलब नहीं है कि जैसे हम HTML कैपनल में लिख दें जा है HTML में लिख दें दोनों सेम है दोनों वर्क करेंगे दोनों ब्राउजर पर रम होगे अगर इसका यह कहता है जैसे अगर पीडियक ले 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 तो उसका extension होता है .pdf अगर हम वर्ड फाइल ले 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 तो उसका extension होता है .txt means other अलग-अलग फायल की अलग-अलग extension होती हैं उसी प्रकार हमारे html file यह html documents का भी ड्स thsm यह extension का काम क्या होता है यह extension सो करता है कि हमारा यह छे html का documents होगा वह open होगा किस के साथ, browser के साथ हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं कि जो HTML language है वो केवल और केवल ब्राउजर पे ही रन होती है और ब्राउजर सिर्फ और सिफ HTML language ही समझता है तो मतलब अगर हम HTML का documents बना रहें तो वो हम मतलब केवल और केवल ब्राउजर पे रन करने के लिए ही बना रहे हैं और अधार कहीं हमारा रन नहीं होगा इसलिए जब हम .html से save कर देते हैं तो वो हमारे default ब्राउजर का icon show कर देता है Rule no.4 यह कहता है कि जब हम HTML coding की शुरुवात करते हैं तो सबसे पहले हम HTML type open करते हैं और जब हमारा सारा code लिख जाता है तो सबसे last में HTML tag हम close करते हैं means HTML से open होता है HTML से close होता है means यह सारा code contain करता है यह present करता है HTML documents को अब यह HTML documents के दो पार्ट होता है यह दो पार्ट में डिवाइड होता है first होता है hit section second होता है body section means हमारा यह हमारा web page होता है वो दो section में डिवाइड होता है hit section और body section अब hit section क्या होता है body section क्या होता है जो hit section होता है उसका काम होता है हमारी web page के behavior को सो करता है means web page का behavior क्या है उसको सो कौन करता है हमारा hit section body section क्या होता है body section सो करता है हमारा content जैसे image सो करनी है तो हमारा body section में लगना है आगर ग्राइब्सों करना है तो बोडिसेक्सं में अगर हमें हेडिंग लिखना है तो बोडिसेक्शन में इसको क्यादब кол tudy लेक shines लेकिन मैं नियुन अगर हो सकता है आप लोग ऑड़ टीफकली सेक्ष सेट्टेश करने पार-खर प्रकत करनें saint क्राल सक्कोने कि का we are किसी एफ इनसान को ले लें तो उसमें हम देखते हैं कि उस इनसान के विए दो पार्ट्स होते हैं पहला हेड दूसरा बॉडी मिस जो इनसान होता है वो दो पार्ट्स से मिलकर बना होता है में हेड बॉडिी मिस हेड बॉडि मिल जाए तो एक इन्सान बना जाता है , इसरी हमारा हटेमल डॉकुमि Тем Clay wevins और मल जाए हेड बॉडी सेक्सरन अगर लगाता है तो एक हटेमल डॉकुमिन होन् weapon जाए हेड सेक्सरन praw काम क्या होता है इंसान के behavior को सो करता है मितलब उसकी पहचान कराता है कि यह कौन सा इंसान है इसका name क्या है अगर किसी इंसान का head काट दिया जाए तो उसकी पहचान नहीं हो सकती कि और body से उसकी पहचान नहीं हो सकती कि वो कौन सा इंसान हो उसका नाम क्या है तो वो हमारे head section करता है, पहचान करवाता है, वो इनसान के behavior को present करता है, जैसे हमारा HTML documents हमारे web page के behavior को सोगरता है, वैसे हमारा, ठीक दोस्तों, तो आज की tutorial में सिर्फ इतना ही, इसके आगे tutorial में हम देखेंगे, इस HTML code का हम use कैसे करते हैं, इसको run कैसे कराते हैं, करते हैं, इसको run कराने के लिए, हमें कैसे, कौन-कौन से step follow करने परते हैं, तो यह हम next step, next tutorial में देखेंगे, तब तक के लिए, नमस्का, धन्यवाद,